हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो सरकारी रिजल्ट अड़ा दोस्तो इस वीडियो में बात करेंगे UPSC Mains Medical Science के सिलेबस की जिन लोगों ने Medical Science Optional के रूप में लिया है उनके लिए वीडियो बहुत ही यूजफुल होगा इसमें Paper 1 और Paper 2 के सिलेबस की अगला टॉपिक जो है आपका Human Psychology होगा इसमें आपसे Endocrine System के बारे में डेटेल में पूछा जाएगा Psychology of Reproductive Systems के बारे में पूछा जाएगा Blood के बारे में पूछा जाएगा जिसमें Development Regulation तथा Fate of Blood Cells के बारे में पूछा जाएगा Cardiovascular Cardiac Output Blood Pressure तथा Regulation of Cardiovascular Functions के बारे में पूछा जाएगा Third topic जो है Biochemistry है Organ Function Test Vitamin तथा Mineral तथा Restriction Fragment Length और Polymorphism तथा Polymers Chain Reaction और तथा Radio Immunosis के बारे में पूछा जाएगा आ रहाईए अगला topic जो 4 ते यह Pathology से Related है इसमें आपसे Pathology से Related Detail में पूछा जाएगा अब बात करते हैं Second paper के syllabus की जिसमें आपसे General Medicine के बारे में पूछा जाएगा Pediatrics के बारे में पूछा जाएगा Dermatologist तथा General Surgery के बारे में पूछा जाएगा Obstrict तथा Gynecology Including Family Planning तथा Community Medicine Prevention तथा Social Medicine के बारे में पूछा जाएगा अगर आप इसका Detail में से ले बच जानना चाहते हैं तो मैंने इस PDF का Link वीडियो के Description में दे दिया है Comment में पिन कर दिया है आप उस Link पर क्लिक करके इस PDF को डाउनलोड कर लें और Unacademy द्वारा आप लोगों के लिए एक बहुत बड़ा Surprise है Unacademy द्वारा UPSC Civil Service Exam optional category launch की जा रही है अगर बात करें optional category के benefit की तो इसमें optional subject पे dedicated focus होगा और इसकी optional की अलग से test series कराई जाएगी और dedicated doubt clear session होगा जिसमें आपके one-to-one doubt clear किये जाएगे साथ ही आपको PDF study material प्रवाइड कराया जाएगा और अगर आपके पास plus subscription पहले से है तो आपको ये optional category जो है free में मिलेगी और अगर आपके पास plus subscription नहीं है केवल आप optional की तैयारी करना चाहते है तो इसका separate subscription ले सकते हैं और आप यहाँ पर optional subject देख सकते हैं यहाँ पर सारे subject जो है optional के cover किये गए हैं और आप यहाँ पर optional subscription प्लान देख सकते हैं अगर one month का लेंगे तो 5000 रुपे होगा और six month का प्लान जो है 22,000 का होगा 12 month का आपका 27,000 का होगा और 24 month का आपका 40,000 का है और तीन साल का प्लान आपका 50,000 रुपे का होगा इसमें अगर आप SR Adda coupon code यूज करेंगे तो आपको 10% का extra discount मिलेगा साथ ही अगर यह प्लान आप 31 October से पहले लेते हैं तो आपको यहाँ पर 27,000 का benefit मिलेगा आप देख सकते हैं अगर 31 October से पहले आप यह प्लान लेते हैं GS का जो 49,500 का होगा इसमें आपको optional के सारे subject जो हैं free में दिये जाएंगे टोटल यह 49,500 का होगा जो की 12th मंत का एक प्लान है और अगर 31 October के बाद में लेते हैं तो आपको GS का 49,500 देना होगा प्लस 27,500 आपको optional का देना होगा टोटल आपको 77,000 रुपे देने होगे तो आपको यहाँ पर अभी 27,000 का benefit मिला है आप इसका subscription जरूर ले ले इसके लिए मैंने link वीडियो के description में दे दिया है और इसके साथ ही अगर आप SR Adda coupon code यूज़ करेंगे तो आपको 10% का extra discount मिलेगा और इससे related अगर कोई doubt है तो आप मुझे comment section में पूछ सकते हैं और ये वीडियो कैसा लगा मुझे comment section में जरूर बता है ये वीडियो देखने के लिए और मेरे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद